अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें प्रसिद उपन्यासकार रामसर उपन्खी के जन्म दिविस को समर्पित उनके गाउध होला में एक साहितिक समागम करवाया गया जिसमें प्रसिद लेखको समेत पंजाब काला परिशद के चेर्मेंडा सूर्जीत पात्रों की तरफ से विशेश तोर पर शिर्कत की गई इस मौके उन्होंने नौजवान लेखक बियांत बाजवा का नावल बेज मेंने एक कालो गर्पन किया गया आणकी साथ जनम दिन मनाया ठाई गास तो 1922 उन्हों जनम पेंड तवडा चो गया सी ते उन्होंने जा लंबा समा जीड़े आपकदे बजो पेंड तवडा दे विची गजा रहा ते वो मेरे गवानडी सी उन्होंने दे नावल सी हुना तो मैं काफी परवावत सी लंबा समा में पढ़या होन भी पढ़तांगा ते साथी पिछे कोशे रही है मेरे पेंड दिन हार सी कोना दे यहरी रचना सी उन्होंने सी कठे करके शापया काउंकि खरडा थुड़ा या कहली भीक हो गया सी कलब बलो यहां समागमना करना में बहुत खुशी होई कि असल चेता जड़िया यादा ने ओही किसे कौम नो किसे तरफी नो अग्ये लेके जान दिया कि इतास भी एक याद है अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें झाल कर लेके जड़िया थे यजय किसे तर्फटते है